तो दोस्तों आज 8 जनवरी 2023 बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स की, कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, जो कि हो सकता है कि इमीडिएटली थोड़ा बहुत रिकवर कर भी जाए, बट आगे दोस्तों गिरावट होने का पूरा पूरा चांस है, मतलब नियर फ्यूचर की मैं बात कर रहा हूँ। और इसके पीछे क्या रीजन है जो कि आगे वीडियो में हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे। शेयर्स का नाम जानने से पहले या सेक्टर्स का नाम जानने से पहले दोस्तों मैं आपको दो तीन न्यूज़ के ऊपर लेके जाना चाहता हूँ, कहीं ना कहीं वो सारे घटना इसके पीछे जिम्मेदार भी है। दोस्तों आपको याद होगा आज से ठीक चार पाँच दिन पहले जो आईएमएफ की चीफ था उनकी तरफ से क्लियर कट स्टेटमेंट भी दिया था कि third of world in recession this year, मतलब 2023 के अंदर। साथ साथ उन्होंने कुछ जगह का नाम भी मेंशन किया था, जैसे कि यूएस हो गया, ईयू हो गया, मतलब यूरोपियन यूनियन हो गया, साथ साथ चाइना का भी नाम मेंशन किया था, मतलब जो बड़े बड़े इकोनॉमी वाला देश है इसके अंदर दोस्तों रिसेशन आ सकता है 2023 के अंदर। अब देखिए ये सारे देश तो यहाँ पे नाम मेंशन किया, बट यहाँ पे कहीं भी, भी दोस्तों इंडिया का नाम मेंशन नहीं किया। अब देखिए इंडियन ऐसे बहुत सारे कंपनीज है जो कि ये सारे देश में, मतलब ये सारे कंट्रीज़ के अंदर अपना सामान या प्रोडक्ट जो है एक्सपोर्ट करता है। कहीं ना कहीं दोस्तों वहाँ पे डिमांड भी काफ़ी स्लो डाउन हो सकता है अगर रिसेशन आ गया इस साल के अंदर। ये तो एक न्यूज़ हो गया। उसके साथ साथ एक दिन पहले का ये न्यूज़ है, जैसे कि आप देख सकते हो ये पहले वाला था आईएमएफ के थ्रू, ये हो गया आपका वर्ल्ड बैंक ने भी यहाँ पे वार्न किया है of global recession risk in economic outlook. Same to same जो कि वर्ल्ड बैंक का जो यहाँ पे चीफ है उनकी तरफ से यहाँ पे क्लियर कट स्टेटमेंट दिया कि ये यूक्रेन और रशिया का जो वॉर है वो अभी तो रुकने का नाम नहीं ले रहा है, जिस वजह से उसका जो परिणाम के स्वरूप यहाँ पे बोल सकते हो कि 2023 के अंदर एक रिसेशन आ सकता है, ठीक है, मतलब इकोनॉमिक मंदी। नेक्स्ट अगर हम बात करें दो चार दिन पहले का ही अपडेट है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, जिस वजह से हमने देखा था फ्राइडे के दिन मार्केट के अंदर गिरावट भी हुआ था। तो वे बेसिकली हुआ क्या था कि रशिया ने यूक्रेन को एक सीज फायर का यहाँ पे प्रपोजल दिया था, और कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे जो यूक्रेन का प्रेसिडेंट है मतलब व्लादिमीर जेलेंस्की ने उस जो यहाँ पे सीज फायर के जो ऑफर था वो रिजेक्ट कर दिया। तो इसका क्लियर कट संकेत यह है कि most of the brokerage companies या एनालिस्ट का कहना यह है कि ये जो वॉर अभी कंटिन्यू चल रहा है वो काफ़ी लंबा तक जा सकता है, जो कि पहले लग रहा था कि 2022 के दिसंबर या हो सकता है कि 2023 के फर्स्ट हाफ में, मतलब जनवरी फरवरी के अंदर ख़त्म हो जाएगा, बट आज की डेट पे जो घटना हो रहा है तो ये काफ़ी लंबा चल सकता है। अब देखिए कहीं ना कहीं दोस्तों आज की डेट में जो ग्लोबली यहाँ पे इन्फ्लेशन बढ़ रहा है हर एक कंट्रीज़ का, साथ साथ इकोनॉमी स्लो डाउन हो रहा है बड़े बड़े कंट्रीज़ का, इंडिया का भी हो रहा है बहुत ज़्यादा। उसके साथ साथ हमने देखा लगातार जो कि हर एक कंट्रीज़ की सेंट्रल बैंक द्वारा रेपो रेट हाइक किया जा रहा है, कहीं ना कहीं उसका पीछे जो मेन रीज़न है आज की डेट पे यूक्रेन और रशिया वॉर। जब तक ना ये वॉर कंप्लीटली स्टॉप हो जाए, एक निगोशिएशन की प्रोसेस में आ ना जाए, तब तक दोस्तों ये सारी चीज़ आपको देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि देखिए इंडिया के अंदर कोई बहुत बड़ा हमें इकोनॉमी स्लो डाउन या रिसेशन ना देखने को मिले, बट कुछ कुछ देश जरूर है इस साल के अंदर, मतलब 2023 के भीतर भीतर जो कि रिसेशन जरूर आपको देखने को मिलेगा। उसके अंदर सबसे पहला नाम है यहाँ पे ऑब्वियसली यूरोपियन कॉन्टिनेंट का जो बड़े बड़े कंट्रीज है, जर्मनी हो गया, इटली हो गया, यूके हो गया, ऑलरेडी वहाँ पे फाइनेंशियल क्राइसिस चल रहा है। साथ साथ यूएस का भी नाम है, चाइना ऑलरेडी यहाँ पे कोरोना के लेके बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका है, वहाँ पर भी इकोनॉमी स्लो डाउन हो चुका है।
तो दोस्तों यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स हैं, कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स यानी कंपनीज का नाम है जो कि मैं आपको रेकमेंड करूँगा, जिसके ऊपर आपका नज़र एक तो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हो सकता है कि थोड़ा बहुत आपको अभी इमीडिएटली रिकवर देखने को मिल जाए, बट नियर फ्यूचर में हो सकता है कि छः महीने पाँच महीने के भीतर इसके अंदर फर्दर गिरावट भी देखने का पूरा पूरा चांस है। सबसे पहला जो शेयर यहाँ पे मैंने आपके लिए रिकमेंड करूँगा टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स क्यों? क्योंकि देखिए बहुत लोगों को नहीं मालूम, क्योंकि टाटा मोटर्स का जो मेजोरिटी ऑफ रेवेन्यू आता है वो आता है जेएलआर सेगमेंट पे। जेएलआर सेगमेंट मतलब जैगुआर एंड लैंड रोवर की सेगमेंट पे, और कहीं ना कहीं यहाँ से ही सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करते हैं टाटा मोटर्स। आज भी टाटा मोटर्स एक लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है। टाटा मोटर्स डोमेस्टिक मार्केट में मतलब इंडियन मार्केट में प्रॉफिट ही कमाता है, क्योंकि टाटा मोटर्स का मेजोरिटी ऑफ रेवेन्यू जेएलआर से आता है और उसका पूरा का पूरा मार्केट कहाँ पे है, एक तो यूरोप, दूसरा हो गया चाइना। और कहीं ना कहीं वहाँ पे अगर डिमांड कम हुआ या इकोनॉमी स्लो डाउन हुआ तो कहीं ना कहीं दोस्तों टाटा मोटर्स का जो जेएलआर सेगमेंट है वहाँ पे प्रोडक्शन ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा डाउन हो जाएगा। ऐसे सिचुएशन पे टाटा मोटर्स का जो लॉस था, जो कि बीच में हमने देखा था क्वार्टर टू में थोड़ा बहुत श्रिंक भी हुआ था, काफ़ी कम भी हुआ था, हो सकता है कि इस बार क्वार्टर थ्री में भी थोड़ा बहुत श्रिंक हो जाए, वो तो आगे मालूम पड़ जाएगा जब कंपनी का रिजल्ट आउट होगा। तो फिलहाल अगर हम बात करें, अगर इकोनॉमी स्लो डाउन हुआ ये सारे देश के अंदर, मतलब यूरोपियन कॉन्टिनेंट की जो कंट्रीज़ है वहाँ पे, चाइना के अंदर, तो कहीं ना कहीं दोस्तों आपको टाटा मोटर्स का शेयर हो सकता है कि थोड़ा बहुत ऊपर रिकवर कर भी जाए, फिर से हमें गिरावट देखने का भी चांस है, क्योंकि लास्ट एक साल की चार्ट पैटर्न अगर आप देखोगे टाटा मोटर्स का बार बार हमें सेम टू सेम चीज़ें देखने को मिला। ऐसे देख लीजिए, पहले यहाँ पे गिरा, फिर देखिए थोड़ा रिकवर, फिर देखिए यहाँ पे गिरावट, फिर देखिए थोड़ा रिकवर करने के साथ साथ गिरावट, फिर देखिए एकदम से रिकवर हुआ, फिर देखिए कहीं ना कहीं गिरावट, फिर देखिए हल्का सा रिकवरी, फिर देखिए गिरावट। इसके पीछे जो मेन रीज़न है कि थोड़ा थोड़ा आपको यहाँ पे रिकवरी देखने को मिला, ठीक है, कुछ अच्छा न्यूज़ आ गया, कंपनी बिजनेस एक्सपैंड कर रहा है, उस वजह से। अब देखिए जैसे ही ऐसे न्यूज़ आ रहा है कि वहाँ पे इकोनॉमी स्लो डाउन हो रहा है, वहाँ पे प्रोडक्शन डाउन हो रहा है जेएलआर में, ठीक है, मतलब Jaguar and Land Rover segment पे कहीं ना कहीं वहाँ पे मैं गिरावट भी देखने को मिला। तो टाटा मोटर्स को आपका नज़र होना चाहिए, ऑब्वियसली इस साल के अंदर जरूर होना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि नियर फ्यूचर में इसके अंदर और भी गिरावट आपको दिखाई दे। नेक्स्ट शेयर दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा, ऑब्वियसली यहाँ पे ऑटोमोबाइल सेगमेंट पे आ, मतलब जो कंपोनेंट बनाने वाला एक दिग्गज कंपनी संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल लिमिटेड, तो यहाँ पे भी हमें देखने को मिला इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट, मतलब कहीं ना कहीं ये सारी कंपनी जो अपना प्रोडक्ट है ये बाहर एक्सपोर्ट करता है, इंडियन मार्केट के अंदर भी इसका अच्छा खासा डोमिनेट है, बट इंडिया के बाहर भी चाहे चाइना हो, चाहे यूरोपियन कॉन्टिनेंट की कंट्रीज़ हो, चाहे यूएस हो, यहाँ पे भी अपना सामान एक्सपोर्ट करता है और बहुत पुराना कंपनी है, बहुत बड़ा कंपनी भी है। तो जिस वजह से कहीं ना कहीं अगर वहाँ पे इकोनॉमी स्लो डाउन हुआ, डिमांड कम हुआ, तो कहीं ना कहीं उसका बिजनेस का इम्पैक्ट, मतलब जो वो सारे इम्पैक्ट हमें संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल की बिजनेस के ऊपर जरूर देखने को मिलेगा। और वैसे भी अगर देखा जाए शेयर देखिए लास्ट एक साल की बात करें तो बीच में तो हमने देखा था यहाँ पे डीमर्ज हुआ था, वो तो अलग बात है, बट डीमर्ज होने के बाद भी हमने देखा कि शेयर के अंदर एक तो लगातार गिरावट चला, साथ ही साथ हमने देखा बहुत ज़्यादा वॉलेटिल हमें देखने को भी मिला। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये शेयर के ऊपर आपका नज़र होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये सारे जो घटना का इम्पैक्ट हमें ये कंपनी की शेयर, उसके साथ साथ ये जो पर्टिकुलर सेक्टर है, मतलब ऑटोमोबाइल बनाने वाला ऑटोमोबाइल कंपोनेंट बनाने वाला सेक्टर, जैसे कि इसके अंदर और भी बहुत सारे शेयर का नाम हो गया, मिंदा इंडस्ट्री आ गया आपका, यहाँ पे सोना बी एल डब्ल्यू आ गया, इसके ऊपर भी जरूर देखने का चांस है। नेक्स्ट बात करेंगे और एक इंपॉर्टेंट शेयर जो है ट्राइडेंट लिमिटेड। आपने शायद नोटिस किया कि टेक्सटाइल सेक्टर भी काफ़ी ज़्यादा स्लो डाउन हो चुका है और कहीं ना कहीं दोस्तों स्पेशली जो बड़े कंपनीज है जैसे कि ट्राइडेंट, ट्राइडेंट का जो मेन मार्केट है वो यूरोप है, ठीक है, चाइना नहीं है इस केस में, चाइना पे उतना ज़्यादा जो कि एक्सपोर्ट नहीं करते ट्राइडेंट, बट यूरोपियन कॉन्टिनेंट पे बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है कंपनी, मतलब ट्राइडेंट की मैं बात कर रहा हूँ। तो ट्राइडेंट की बात करें तो ऐसे में यहाँ पे डिमांड काफ़ी स्लो हो सकता है, प्रोडक्शन में गिरावट हो सकता है, जो कि लास्ट कुछ टाइम पे भी हमने देखने को मिला शेयर के अंदर लगातार गिरावट। इसका फुल प्रूफ एग्जाम्पल है कि शेयर बार बार ऊपर की तरफ जो कि यहाँ पे रिकवर करने की कोशिश जरूर कर रहा था, बट बार बार नाकाम हो रहा। हर बार हमने देखा कि शेयर धीरे धीरे गिरते गिरते कहीं ना कहीं एकदम लोअर बॉटम टच कर रहा है, मतलब पहले देखिए जहाँ पे बॉटम टच किया था, उसके बाद देखिए शेयर जब गिरावट हो रहा है सीधा सीधा और भी नीचे गिर रहा है लगभग इकतीस रुपये तक। हो सकता है इस बार गिरावट के समय तीस के जो इंपॉर्टेंट लेवल था वो ब्रेक करके नीचे आ जाए। तो ऐसे में दोस्तों मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा, देखिए ये सारे शेयर खराब कंपनी नहीं है, मेरा कहने का मतलब ये खराब कंपनी नहीं है, बट इंपैक्ट आपको इमीडिएटली देखने को मिला, जिस वजह से थोड़ा सा आप यहाँ पे चिंता करके ही जो कि इन्वेस्ट करने का प्लान करना, ठीक है। नेक्स्ट शेयर मैं आपको रिकमेंड करूंगा डिक्सन टेक्नोलॉजी। अब देखिए सॉलिड कंपनी है, बहुत पहले जब ये सब कन्फ्लिक्ट वगैरह नहीं हुआ था बहुत बार रिकमेंड भी किया था। अब देखिए फ्यूचर किसी को नहीं मालूम, ठीक है, आगे क्या होगा। तो डिक्सन की अगर हम बात करें तो इसका भी मार्केट कहीं ना कहीं दोस्तों बाहर है, चाहे चाइना हो, चाहे यूएस हो, चाहे यूरोपियन कॉन्टिनेंट की कंट्रीज़ हो, क्योंकि कहीं ना कहीं दोस्तों ये जो प्रोडक्ट बनाता है इलेक्ट्रॉनिक गैजेट वगैरह या कंज्यूमर ड्यूरेबल सेक्टर का कंपनी है, तो ये अपना प्रोडक्ट को बाहर एक्सपोर्ट भी करता है। तो कहीं ना कहीं लास्ट कुछ टाइम से हमने देखा शेयर बीच में थोड़ा बहुत रिकवर जरूर कर रहा था, फिर देखिए इसके अंदर हमें गिरावट देखने को मिला। जैसे ही ये खबर आया कि बाहर हमें रिसेशन या बोल सकते हैं कोरोना वायरस का फियर देखने को मिला, ये सारी चीज़ आपको इंपैक्ट ये कंपनी की शेयर के अंदर भी देखने को मिलेगा। साथ ही साथ ये पर्टिकुलर सेक्टर में और भी बहुत सारे कंपनीज है, जैसे कि एम्बर एंटरप्राइजेस हो गया, एसी वगैरह बनाता है, वहाँ पर भी आपको जरूर देखने को मिलेगा। देखिए ये सारे जो कंपनीज है इसमें इंडियन मार्केट का कोई हाथ नहीं है, क्योंकि इंडियन मार्केट तो डिमांड एकदम बराबर है, प्रोडक्शन भी ठीक ठाक हो रहा है इंडियन मार्केट में, बट बाहर जो आ, मतलब भेजने के लिए, एक्सपोर्ट करने के लिए जो प्रोडक्शन होता है या बाहर का जो डिमांड है वो काफ़ी स्लो डाउन होने के कारण यहाँ पे आपको गिरावट या इंपैक्ट देखने को मिल सकता है। लास्ट एंड फाइनल सेक्टर चलेंगे दोस्तों, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। लास्ट सेक्टर है रिलैक्सो फुटवेयर। अच्छा, बहुत लोगों को नहीं मालूम कि इंडिया वर्ल्ड का सेकेंड लार्जेस्ट जो फुटवेयर एक्सपोर्टर कंट्रीज है। सबसे पहले चाइना आता है इस लिस्ट में और उसके बाद दूसरे पोजीशन पे रिलैक्सो, सॉरी रिलैक्सो बोल रहा हूँ, फुटवेयर सेक्टर के मामले में इंडिया आता है, ठीक है। तो ऐसे में दोस्तों बाहर की बात करें, एक्सपोर्ट करता है तो वहाँ पे भी डिमांड अगर कम हुआ तो कहीं ना कहीं उसका भी इंपैक्ट आपको फुटवेयर सेक्टर में जरूर देखने को मिलेगा। साथ ही साथ अगर हम बात करें जो रॉ मटेरियल का प्राइस इंक्रीज होना, वो भी एक बहुत बड़ा रीज़न है कि फुटवेयर सेक्टर लास्ट कुछ टाइम से काफ़ी ज़्यादा स्लो डाउन भी हो चुका है। चाहे बाटा को देख लीजिए, कैंपस को देख लीजिए, रिलैक्सो को देख लीजिए, ये सारे शेयर अच्छी कंपनी है, बट लास्ट कुछ टाइम से ये सारे इंपैक्ट हमें देखने के कारण शेयर के अंदर गिरावट देखने को मिला। तो ये सारे जो सेक्टर्स की जो सारे इंपॉर्टेंट शेयर्स है इसके ऊपर मैं आपको स्ट्रांगली नजर रखने के लिए रिकमेंड करूँगा। और अगर आपको बाई करना है तो अच्छे से यहाँ पे स्टडी करना, एनालाइज करना, उसके बाद ही जाके इन्वेस्ट करना। बाकी दोस्तों हमेशा आपको जैसे अपडेट देता था अपडेट देता जाऊँगा। फिलहाल इस वीडियो को यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो अपस्टॉक जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।